दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Can और could के बारे में विस्तार से जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे Can के बारे में, और Can का मतलब होता है सकना। इसका इस्तेमाल अपने एबिलिटी, कैपेसिटी व स्किल्स मतलब योग्यता और क्षमता को दर्शाने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल, मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ। I can speak English. इस बात को आप दूसरे तरीके से भी बोल सकते हैं, I am capable of speaking English. Next example, मैं तुम्हारी समस्या सुलझा सकता हूँ। I can solve your problem. इस बात को आप इस तरह से भी बोल सकते हैं, I am able to solve your problem. Next example, Ram car चला सकता है या राम कार चलाना जानता है। इस बात को आप कह सकते हैं Ram can drive a car, या फिर आप कह सकते हैं Ram knows how to drive a car. तो दोस्तों, इस तरह से आप अपनी योग्यता या क्षमता को Can की मदद से दर्शा सकते हैं। Can का इस्तेमाल आज्ञा देने के लिए भी किया जाता है, जैसे तुम जा सकते हो, you can go. इस बात को आप इस तरह से भी कह सकते हैं, you are allowed to go, या फिर आप कह सकते हैं you are permitted to go. Can का इस्तेमाल थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी मतलब सैद्धांतिक संभावना को दर्शाने के लिए भी किया जाता है। एग्जाम्पल, धूम्रपान से कैंसर हो सकता है, स्मोकिंग Can कॉज कैंसर। दुर्घटना कहीं भी हो सकती है, एक्सीडेंट Can हैपन एनीवेयर, या फिर आप कह सकते हैं accidents are likely to happen anywhere. दोस्तों, हमारा नेक्स्ट मॉडल है could, और इसका इस्तेमाल पास्ट एबिलिटी मतलब भूतकाल की योग्यता को बताने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल, वह मेरी समस्या नहीं सुलझा सका, He could not solve my problem. मैं समय पर नहीं पहुंच सका, I could not reach at time. जब वह विद्यालय में था तब वह अंग्रेजी बोल सकता था, He could speak English when he was at school. या फिर आप कह सकते हैं he was able to speak English when he was at school. या फिर आप कह सकते हैं he was capable of speaking English when he was at school. दोस्तों, could का इस्तेमाल लेसर पॉसिबिलिटी मतलब कम संभावना को व्यक्त करने के लिए भी किया जाता है। एग्जाम्पल, राम ऑफिस में हो सकता है, मतलब राम का ऑफिस में होने की संभावना कम है। इस बात को आप कह सकते हैं Ram could be at office. Next example, कुछ भी हो सकता है, anything could be happen. Could का इस्तेमाल ऑप्टेटिव सेंटेंस मतलब आज्ञा सूचक वाक्य बनाने के लिए भी किया जाता है।
और यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि Can से अधिक नम्र रूप में बात करने के लिए could का इस्तेमाल किया जाता है। इसका एग्जाम्पल है, क्या अब हम जा सकते हैं? Could we go now? दूसरा एग्जाम्पल, क्या मैं तुम्हारी किताबें काम में ले सकता हूँ? Could I use your books? Could का इस्तेमाल क्या करना चाहिए ये बताने के लिए भी किया जाता है। एग्जाम्पल, तुम अपना पाठ सप्ताह में कम से कम एक बार तो दोहरा सकते हो। You could revise your lesson at least once a week. Next example, तुम दिन में एक बार तो नहा सकते हो। You could take a bath at least once a day.